उत्तराखंड के हल्द्वानी में भड़क उठी हिंसा, जहाँ पर कहा जाता है कि हमारे देश में राम राज्य स्थापित करेंगे, वहीं दूसरी तरफ ये ऐसी चीजें देखने को आती हैं जहाँ पे एक समुदाय के इबादतगाह को तोड़ा जा रहा है। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ। गुरुवार शाम का ये मामला बताया जा रहा है जहां पे उत्तराखंड के हल्द्वानी में जो जगह है बनभूलपुरा, उसका मामला ये उसका मामला ये बताया जा रहा है जहां पे इबादत गाह पर बुलडोजर चलाया गया है। इबादत गाह, नमाज स्थल, जो भी वहां पे मदरसा था वहां पे उसको पूरी तरीके से तोड़ने के लिए बुलडोजर भेजा गया और ये जो बुलडोजर भेजा गया ये हमारी सरकार द्वारा भेजा गया और आरोप ये लगाए जा रहे हैं कि वो स्थानीय उससे बना हुआ था। अगर स्थानीय उससे बना हुआ था तो आप उन्हें ये भी बता सकते थे कि यहाँ से हट जाइए, लेकिन सीधा एक तरीके से बुलडोजर चलवा देना ये कहाँ तक सही है। हर बार एक ही धर्म को टारगेट करा जाता है, जहाँ पे MODI सरकार कहती है कि हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे। अगर हिंदू राष्ट्र बनाएंगे तो मैं बार बार यही कहती हूँ कि दूसरे समुदाय के लोग कहाँ जाएंगे। इस तरीके से उनके ऊपर बुलडोजर चलवाना, जो इबादत गाह है जहाँ पे वो नमाज पढ़ते हैं, जहाँ पे उनकी आस्था जुड़ी होती है, उस पर बुलडोजर चलाना और उसके बाद जब दंगा भड़क जाता है तो उस तरीके से कह देना कि अगर दंगाइयों को देख के सीधा गोली मार देंगे। जो वहां के सीएम है पुष्कर सिंह धामी उनका नाम है, भाजपा की सरकार से वो सीएम बने हैं। उसके बाद वो कह रहे हैं अगर दंगाइयों को देखा जाए तो सीधा गोली मार दी जाए, मतलब अगर वो अपने लिए आवाज उठाएंगे तो उन पे सीधा गोली मार दी जाएगी। पूरा मामला हम आपको बता देते हैं। इस पे बीबीसी लिखता है, उत्तराखंड के हल्द्वानी के बनभूलपुरा में गुरुवार शाम हिंसा भड़क उठी। नैनीताल पुलिस का कहना है कि हल्द्वानी थाना क्षेत्र के बनभूलपुरा में पहले से ही चिन्हित स्थल पर अतिक्रमण हटाने का काम हो रहा था, तभी पथराव शुरू हो गया। पुलिस ने अपने बयान में कहा है कि एक विशेष समुदाय के पथराव और आगजनी के कारण कानून व्यवस्था की स्थिति बिगड़ गई और आम लोगों के साथ साथ सरकारी संपत्ति का भी नुकसान हुआ। प्रदेश के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि दंगाइयों को देखते ही गोली मारने का आदेश दिया जाए। ये पूरा मामला जो है गुरुवार शाम का मामला है कि वहां पे पुलिस जो है, जो नगर निगम जो है वहां पे बुलडोजर लेके पहुंचती है और सीधा जो उनकी इबादत गाह है उस पर बुलडोजर चला देती है और अपनी इबादत गाह को बचाने के लिए जब वो पथराव करते हैं तो वहां के सीएम जो है वो पुष्कर सिंह धामी वो कह देते हैं कि दंगाइयों को देखते ही गोली मार दी जाए। मतलब अगर मुसलमान अगर अपने इबादत गाह को बचाने के लिए खड़ा होगा तो उनको गोली मार दी जाएगी। अगर ये दंगे भड़के हैं तो क्या मुसलमानों की वजह से भड़के हैं? अगर ये दंगे भड़के हैं तो मुसलमानों पर ही आरोप क्यों लगाए जाएंगे? और अब दूसरी तरफ देखिए, हर बार जो है इबादतगाह, मदरसे पे बुलडोजर चलाने के चीजें की जाती हैं और कह दिया जाता है कि अस्थायी जगह पर बना हुआ है। वहीं दूसरी तरफ अगर कहें तो जो MODI सरकार है वो एक एजेंडा लेके चलते हैं, उसमें कोई सवाल नहीं उठाता है कि हिंदू राष्ट्र बनेंगे तो दूसरे समुदाय कहाँ जाएंगे। इसमें तमाम लोग अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। इसमें वाजिद खान लिखते हैं, मुसलमानों के घर तोड़ना, मुसलमानों की इबादत गाहें तोड़ना, मुस्लिम औरतों को मारना, मुस्लिम नौजवानों और मर्दों को गोलियों से मार देना, ये सब इजरायली मॉडल हुआ करता था। लेकिन ये सब अब भारत में होने लगा है। कई सालों से रोजाना किसी न किसी क्षेत्र में मुसलमानों का उत्पीड़न किया जाता है। अभी भी कल ही हल्द्वानी में पुलिस द्वारा मुस्लिम औरतों को पीटा गया, छह मुस्लिम मर्दों की हत्या कर दी गई, मुसलमानों के घर और मस्जिदें तोड़ दी गई। आखिर ये कब तक चलेगा? तो पूरे मामले में आपको बताते हैं, मुसलमानी औरतें मतलब औरतों तक पे हमला किया गया है, औरतों तक को पीटा गया है, मतलब औरतों को भी नहीं छोड़ा है। अगर जो मुस्लिम अगर अपने बचाव के लिए कुछ भी करे तो उनसे मारपीट की जाएगी, उस पूरे क्षेत्र में दंगे भड़का दिए जाएंगे। क्या ये सिर्फ एक मुसलमान करता है? दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो पुलिस वाले उनके सीधा आके बुलडोजर चला देते हैं और इस तरीके की चीजें बताते हैं कि उनको दंगाई देखते ही गोली मार दी जाए। साथ ही साथ हम आपको ये भी बता दें कि छह मुस्लिम मर्दों की हत्या तक कर दी गई है वहां पे, सिर्फ एक बुलडोजर चलाने के चक्कर में अपना वो बचाव कर रहे थे, उन्होंने पथराव करा कि हमारे जो इबादत गाहें हैं, जहाँ से हमारी आस्था जुड़ी है, जहाँ पे हम नमाज पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, वो चीज़ ना तोड़ी जाए। उसके बाद उन पे पथराव जब किया गया उन, उन, उनके द्वारा अपने बचाव, अपने इबादत गाह के बचाव के लिए, तो उनको सीधा बोल दिया गया है कि उनको अगर दंगई देखेंगे तो सीधा गोली मार दी जाएगी। वाजिद खान ने एक और पोस्ट करके लिखा है कि उत्तराखंड के हल्द्वानी में अब तक 16 साल के नाबालिग मुस्लिम लड़के सहित छह मुस्लिम पुरुषों की हत्या कर दी गई है। 16 साल का लड़का जो नाबालिग था, जो अभी तक बालिग भी नहीं हुआ था, उस तक की हत्या कर दी गई है। जानी और उनका बेटा अनस आरिस जो कि 16 साल का था, फहीम इसरार सिवान। याद रहे, संवैधानिक भारत में हो रहा है। संविधान जो हमें ये हक देता है कि हम अपने धर्म को माने, अपने धर्म के हिसाब से चले, वहीं दूसरी तरफ ये सब चीज़ें सामने आती हैं तो लोगों की भावना कितनी आहत होगी कि एक मुस्लिम होना क्या गुनाह हो चुका है, क्या मुस्लिम होना, अपनी इबादत गाह में नमाज पढ़ना क्या इतना बड़ा गुनाह हो चुका है कि अब उनके इबादत गाह तक तोड़े जाएंगे। संवैधानिक भारत जहाँ पे संविधान लागू होता है, हर धर्म के लोग वहाँ पे रह सकते हैं, वहीं सरकार जो है हिंदू राष्ट्र के एजेंडा को चलाने के चक्कर में दूसरे धर्म के लोगों के साथ इस तरीके की बर्बरता करती है, मुस्लिम महिलाओं को मारती है, मुस्लिम लोगों को मारती है और वहाँ पे कर्फ्यू लग जाता है। ये हल्द्वानी, उत्तराखंड के हल्द्वानी क्षेत्र का ये मामला हम आपको बता रहे हैं, जो कि गुरुवार शाम को ऐसी चीजें सामने आई थी। इस पे शाम मीरा सिंह लिखते हैं, भारत के मुसलमानों का धैर्य है, वे इस देश को बड़े संकट से बचा रहे हैं। ऐसा संकट जो अगर भारत में छिड़ा तो उसमें वापस आने का रास्ता मुश्किल है। इस वक्त देश में मुस्लिम विरोधी होने की प्रतियोगिता लगी हुई है। पिछले सालों से उत्तराखंड सरकार खुद को सबसे अधिक मुस्लिम विरोधी साबित करने में लगी हुई है। लगातार इधर उधर चुन चुनकर मज़ारें तोड़ी जा रही हैं, मदरसे तोड़े जा रहे हैं, जानबूझकर मुस्लिम विरोधी नारे लगाने वालों को संरक्षण दिया जा रहा है। यहाँ का मुख्यमंत्री भी जानबूझकर असंयमित बयान देते हैं। सरकार यूसीसी भी सिर्फ इस इच्छा से लाई गई है कि किसी भी तरह मुस्लिमों को भड़काने की कोशिश की जा रही है, लेकिन भारत के मुसलमान इन कायरों को इन कायरों की चाल को पहचानते हैं, वे इस देश को संकट से बचा रहे हैं, पर कोई गलत फहमी ना रहे कि वे कमज़ोर हैं, इसलिए बहुसंख्यक समझदार हिंदुओं को अपने भाइयों का साथ देना चाहिए। धैर्य और समझदारी एक तरफा नहीं होनी चाहिए। अभी भी इस देश को एक बड़ी मुसीबत से बचाया जा सकता है। सरकारें इस कदर किसी कौम को ना सता के उसके अंदर मौत का भय भी ना बचे। उत्तराखंड सरकार जिस तरह मुस्लिमों को टारगेट कर रही है, न्यायप्रिय नहीं है, उचित नहीं है। हमने आपको पहले भी बताया था जब राम मंदिर का उद्घाटन हो रहा था तो किस तरह की घटनाएँ सा, सामने आई थी कि ज़बरदस्ती उनसे ज़बरदस्ती उनसे असंवैधानिक तरीके से दूसरे धर्म के नारे लगवाए जा रहे थे। एक सांप्रदायिकता जो माहौल है वो अब इस देश में बनता हुआ नजर आ रहा है कि सिर्फ एक ही धर्म के लोगों का राज चलेगा, जो दूसरे लोग हैं वो कहाँ जाएंगे। इस तरीके से मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है और मुसलमानों को ज़बरदस्ती, ताकि वो भड़क के इस तरीके की चीज़ें सामने आती है। उसके बाद हमने एक और चीज़ बताई थी आपको किस तरीके से चर्च के ऊपर जो है भगवा कलर का झंडा लगाया गया था। मतलब अब दूसरे धर्म के लोग जो है अपने जो धार्मिक स्थल है उस उस पर भी भगवा कलर का झंडा लगता है। और भी तमाम चीज़ें सामने आई थी। एक और मामला हमने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया था कि किस तरीके से एक स्कूल में जाके जो बाल मुकुंद आचार्य जी हैं उन्होंने मुस्लिम लड़कियों को टारगेट किया और उनसे असंवैधानिक तरीके से नारे लगवाए गए और उनके बुरखे पर भी तमाम सवाल उठाए गए। फिर से एक बार मुस्लिम महिलाओं को मुस्लिम महिलाओं को टारगेट करने की कोशिश की गई है। वो ये तक बोल रहे थे कि जो बुरखा है ये अलाउड नहीं है क्योंकि इससे जो ड्रेस कोड है वो बिगड़ जाएगा। क्या जो मुस्लिम महिलाएं जो अपने आप को पर्दे में रखना चाह रही हैं, पर्दे में रखना उनका अपना अधिकार है, उनका अपना हक है, अगर वो जो चाहे वो कर सकती है। पहनने पे हम चीज़ें नहीं बता रहे हैं आपको, लेकिन इस तरीके से बुरखे और या फिर हिजाब को लेकर इस तरीके से टिप्पणी करना, एक फिर से एक बार मुस्लिमों को टारगेट करना, मुस्लिम महिलाओं को टारगेट करना, ये चीज़ें सामने नजर आती है। और हर बार भाजपा सरकार जो है मुस्लिमों को टारगेट करती है, दूसरे धर्म के लोगों को ही टारगेट करती है। वह, वह अपना एजेंडा तो चला ही रही है, लेकिन साथ में दूसरों को टारगेट क्यों करना है। राम मंदिर को लेकर जिस तरीके से प्राण प्रतिष्ठा की गई है, उसके बाद जो उसी दिन जो चीजें सामने आई थी कि किस तरीके से लोगों में, जो दूसरे धर्म के लोगों में किस तरीके से चीजें देखी गई थी कि जबरदस्ती उनसे जेएसआर के नारे लगवाए जा रहे थे और जबरदस्ती भगवा रंग का जो झंडा है वो चर्च के ऊपर लगवाया गया। और भी तमाम चीजें हमने आपको पहले वीडियो में बताई थी, लेकिन इसमें जो चीजें सामने आई कि एक बार फिर से उत्तराखंड में हल्द्वानी में दोबारा से दंगे दंगे भड़क रहे हैं, वहां पे कर्फ्यू लग गया है और जिस तरीके से वो आस्थाई बता रहे हैं उस चीज को वो सीधा बुलडोजर चलवा रहे हैं। क्या ये एक तर, इस तरीके से किसी की इबादत की जगह पर बुलडोजर चलवाना क्या ये सही है? क्या हिंदू राष्ट्र अगर बनाना है तो दूसरे समुदाय के लोग कहाँ जाएंगे? अगर राम राज्य स्थापित करना है तो जो दूसरे धर्म, जो लोग इस देश में रह रहे हैं, भारत के संविधान में जो बाबा साहेब ने हमें संविधान दिया है कि सारे धर्म के लोग एक हैं, किसी में भेदभाव नहीं किया जाएगा, उसके बाद भी इस तरह की चीजें सामने आती है। दो हज़ार, दो हज़ार चौदह के बाद से क्या ये चीजें इसी तरह बरकरार रहेंगी? अगर मुसलमान होना गुनाह हो गया और अपने इबादत गाह को बचाना गुनाह हो गया तो क्या हर मुसलमान अपने इबादत गाहों पर इसी तरीके से बुलडोजर चलने देगा? एक और चीज सामने आई थी, हमने को बताया था, एक शख्स के बीच सड़क पे नमाज पढ़ने पे तमाम चीजें उठ गई थी, उसको गिरफ्तार तक कर लिया गया था। बेशक वो जो आदमी है सड़क के किनारे अपना ट्रक पार्क करके नमाज पढ़ रहा था, किसी को कोई तकलीफ नहीं हो रही थी, फिर भी उसको गिरफ्तार कर लिया गया और उस पर कार्रवाई चलाई गई। उसके बाद अब ये एक और चीज़ सामने आई है जो उत्तराखंड के हल्द्वानी में ये चीज़ जो हो रही है, आपकी इस पे जो क्या राय है? क्या मुसलमान होना गुनाह है? क्या नमाज पढ़ना गुनाह है? क्या अपने धर्म की जो चीज़ें हैं, रीति रिवाज, उनको फॉलो करना गुनाह है? हम आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।